नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं संदीप बिश्नोई और आप देख रहे हैं Agriculture Farming YouTube channel, जिसमें सभी साथियों का एक बार पुनः स्वागत है। रोज़ाना हम आपको शाम के जो मंडी में तेज़ी मंदी क्या कुछ रहती है उस पर एक वीडियो डालते हैं और आज के तेज़ी मंदी कौन सी मंडियों में क्या रहे भाव रहे हैं उस पर भी एक वीडियो डालते हैं। तो तेज़ी मंदी की जानने से पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि आज के अपने जो नज़दीक की जो मंडियाँ रही हैं उनमें क्या कुछ भाव रहा, जिनमें पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की मुख्य मंडियों की बात करेंगे। तो सर्वप्रथम अपने बात कर लेते हैं कॉटन की, क्योंकि हर हर वीडियो में हम कॉटन की फसलों के ऊपर ज़्यादा चर्चा करते हैं। तो कॉटन के जो अपने पास भाव पहुंचे हैं 25 जनवरी 2022 को, तो आदमपुर मंडी में जो भाव हैं वो फिलहाल है नरमे के हैं चौरानवे सौ अस्सी रुपये, सिरसा मंडी में है छियानवे सौ साठ रुपये, हनुमानगढ़ में है अट्ठानवे सौ बीस रुपये, ऐलनाबाद में है छियानवे सौ बीस रुपये, अबोहर मंडी में छियानवे सौ रुपये, पीलीबंगा में छियानवे सौ चालीस रुपये, रावतसर में अठानवे सौ, सूरतगढ़ में सतानवे सौ पचास, श्री गंगानगर में सतानवे सौ रुपये, संगरिया में सतानवे सौ पचास, विजयनगर में सतानवे सौ, बरवाड़ा में छियासी सौ, अनूपगढ़ में अट्ठानवे सौ पचास रुपये और केसरी सिंहपुर में अट्ठानवे सौ एक रुपये। तो ये अपने आज की मंडियों में कॉटन के भाव रहे हैं जो वर्तमान समय में 25 जनवरी को अपने को मिले हैं। अब हम बात कर लेते हैं दूसरी फसलों की जिनके भाव अपने पास पहुंचे हैं। तो ऐलनाबाद मंडी में आज सरसों बिकी है छः हज़ार नौ सौ अठहत्तर रुपये, ग्वार बिके है छः हज़ार रुपये, कणक बिके उन्नीस सौ सत्तर रुपये, मूंग बिका तिरसठ सौ रुपये, मूंगफली बिके उनचालीस सौ पचहत्तर रुपये और काला तिल बिका दस हज़ार आठ सौ रुपये। अब हम बात कर लेते हैं पीलीबंगा मंडी के। पीलीबंगा मंडी में अगर आप ग्वार की बात करें तो ग्वार बिका है आज पाँच हज़ार नौ सौ पचास रुपये। विजयनगर मंडी में देसी कपास बिकी है बहत्तर सौ रुपये और अमेरिकन कपास बिकी है बानवे, बढ़िया कपास बिकी है बानवे सौ रुपये, हल्की कपास आठ हज़ार रुपये, ग्वार बिका है छप्पन सौ रुपये, गेहूँ बिका है दो हज़ार पचास रुपये और मक्की बिकी है उन्नीस सौ रुपये और उड़द बिका है छः हज़ार रुपये, मूंग बिका है बासठ सौ रुपये, सरसों बिकी है सात हज़ार रुपये और ज्वार बिकी है इक्कीस सौ रुपये, जीरा बिका है पंद्रह हज़ार रुपये और तिल बिका है दस हज़ार सात सौ रुपये। गंगानगर की अपने बात करें तो गेहूं बिका है बाईस सौ रुपये और जो जो के भाव नहीं पहुंचे हैं और चना बिका है छियालीस सौ पचास रुपये, सरसों बिकी है बहत्तर सौ इकहत्तर रुपये, मूंग बिका है छियासठ सौ रुपये, नरमा बिका है सतानवे सौ बावन रुपये और कपास बिकी है छिहत्तर सौ रुपये। अब मुख्य जो अपने हैं भाव कॉटन सिटी सूरतगढ़ से, क्योंकि मैं कॉटन सिटी सूरतगढ़ से हूं और डेली आपके साथ एक वीडियो लेके आता हूं जिसमें अपने कॉटन सिटी सूरतगढ़ से कॉटन की लाइव बोली भी आपको दिखाते हैं। और वर्तमान समय में आज के क्या भाव रहे तो गेहूं बिकी है उन्नीस सौ पचास रुपये, चना बिका है छियालीस सौ रुपये, मूंग बिका है पचपन सौ रुपये, तारामीका बिका तारामीरा बिका है इक्यावन सौ रुपये, सरसों बिकी है अड़सठ सौ रुपये, नरमा बिका है अठानवे सौ पचास रुपये और ग्वार बिका है पाँच हज़ार नौ सौ अड़तालीस रुपये। ये अपने आज की जो मंडियों के भाव है वो है।
और अब बात कर लेते हैं अपने 26 जनवरी को जिन मंडियों में कॉटन की बोली होगी, जिन मंडियों में कॉटन की फसल को खरीदा जाएगा। हो सकता है किसी मंडियों में बोली ना हो, वो एक अलग विषय है, लेकिन जहां बोली होंगी और कॉटन की फसल खरीदी जाएंगी उनमें सुबह अपने को सौ पचास रुपये तेज़ी देखने को मिलेगी। यानी कि अब हाजिर की बात करें इस टाइम के, तो इस समय भाई तेज़ी है, रुई में भी अभी तेज़ी है और बिनोड़े में भी तेज़ी है, खड़ में भी तेज़ी है। तो अगर ये स्थिति रहती है तो सुबह अपने को तेज़ी देखने को मिलेगी। हालांकि हमने रात वाले वीडियो में आपको ये बताया था कि सुबह आपको मंदी देखने मिलेगी, लेकिन आज बाज़ार में मंदी नहीं थी, तो उसका कारण ये था कि फिर तेज़ी आ गई भाई। हालांकि हमने रात काफ़ी लेट वीडियो डाला था, क्योंकि रात जो सिस्टम है वो ग्राफ ऊपर नीचे हो रहा था, आंकड़ा बिगड़ रहा था, इसलिए हम, अ, तकरीबन 9 बजे एक वीडियो डाली थी हमने कि हम भाई 10-11 बजे फिर एक वीडियो डालेंगे जिसमें आपको तेज़ी मंदी बताएंगे। तो रात का जो टाइम था उस समय आंकड़े डाउन थे, इसलिए हमने सुबह के आपको डाउन के भाव बता दिए। लेकिन जब सुबह देखा तो उस समय तेज़ी थी बाज़ार में। और एनसीडेक्स का जैसे डब्बा 10 बजे खुला उसमें भी तेज़ी में खुला। और आज अगर हम बात करें तो आज अभी वर्तमान समय में सौ पचास रुपये तेज़ी है बाज़ार में। हाजिर बाज़ार में अगर आप सौ पचास रुपये तेज़ी है तो जाहिर सी बात है कि सुबह भी अपने को बाज़ार में तेज़ी देखने को मिलेगी। तो कॉटन की जो फसल है आपकी 26 जनवरी को सुबह तेज़ी देखने को मिलेगी। अपना जो विश्लेषण है आंकड़ों के आधार पे वो फिलहाल यही बोलता है। अब हम बात कर लेते हैं सरसों की, मूंगफली की और ग्वार की, कि इनमें तेज़ी मंदी अपने को क्या देखने को मिलेगी। हालांकि मंडी भाव हमने आपको बता दिए हैं और जो किसान साथी अपने चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं मैं उन्हें कहूँगा कि आप अपने छोटे भाई के या बड़े भाई के चैनल से ज़रूर जुड़ें, जिस पे आपको डेली मंडी भाव मिलते रहेंगे, तेज़ी मंदी की रिपोर्ट मिलती रहेगी और विशेषज्ञों का क्या मानना है तेज़ी मंदी के ऊपर और आंकड़े के अनुसार तेज़ी मंदी क्या कुछ हो सकती है। तो अभी वर्तमान समय में देखें, नई सरसों आने से पहले पहले आप अपनी सरसों हैं वो बेच दें, क्योंकि जैसे ही बाजार में नई सरसों आ जाएगी उसके बाद सरसों में तेज़ी आने की संभावना नहीं है। तो इस चीज़ का विशेष किसान ध्यान रखें, नई सरसों आने से पहले पहले अपनी सरसों बेच दें, क्योंकि अभी स्टॉक मार्केट में लोगों ने बहुत स्टॉक कर रखा है सरसों का और उनका भी यही मानना है कि इस नई सरसों आने से पहले पहले हमें बेचनी ज़रूरी रहेगी, अन्यथा ये सरसों 2 या 3 सालों पर चले जाएगी। क्योंकि इस बार सरसों का बीजान अनलिमिटेड है, बहुत ज़्यादा बीजान है, जिसके कारण हाजिर भाव में मंदी रहेगी तत्कालीन समय में। अब बात कर लेते हैं अपने ग्वार की। तो ग्वार में अपने तेज़ी देखने को मिल सकती है। जिन लोगों ने स्टॉक कर रखा है, जिन जिन्हें अपने स्टॉकिया बोलते हैं, उनके अनुसार ग्वार में आठ हज़ार रुपये की तेज़ी आने की संभावना, यानी कि आठ हज़ार के भाव है वो आने की संभावना है, यानी कि तकरीबन हज़ार पंद्रह सौ रुपये भाव बढ़ सकते हैं, लेकिन वो मार्च तक संभावना है।
अब बात कर लेते हैं अपने मूंगफली की। तो देखो मूंगफली में भी लगभग तेज़ी है, लेकिन मूंगफली उन मूंगफली पे तेज़ी रहेंगी जो खाने लायक मूंगफली है। जो तेल वाली मूंगफली है, जो अच्छी मूंगफली नहीं है या जिनमें फफूंद लगी हुई है, जिनका तेल में ही काम आएगी, उन मूंगफलियों में तेज़ी नहीं है। लेकिन जो शानदार एक नंबर की मूंगफली है, ग्रेडिंग मूंगफली है, उनमें तेज़ी आने की संभावना है। दलहन की फसलों में अगर अपने बात करें, चने की, मूंग मोट की, तो इन सभी फसलों में लगभग तेज़ी की ओर सार है, क्योंकि अभी वर्तमान समय में जो स्थिति चल रही है, कोरोना के टाइम में चल रही है, इनकी डिमांड अच्छी है, जिसके अनुसार तेज़ी हो सकती है और क्षेत्रफल में कम बीजान इनके हुआ है। अब बात कर लेते हैं अपने जीरे की खेती का। तो जीरे के भाव हमने आपको वीडियो में बता दिए हैं मेरे क्षेत्र के, लेकिन बात करें हम जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, सांचौर और गुजरात की कुछ मंडियों की, तो वहाँ जीरा चल रहा है सत्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के अनुसार। और जीरे का काफ़ी बीजान भी इस वर्ष कम हुआ है और बारिश होने के कारण और धुंध आने के कारण जीरे की 50 प्रतिशत फसल में नुकसान हुआ है। तो उसके अनुसार अगर हम देखें तो अगले सीजन में आपको जीरे की जो फसल निकल कर तैयार होगी उसमें तकरीबन आप ये मान के चलें आपको एक शानदार भाव देखने को मिल सकता है। और पिछले 20 से 25 दिन या एक महीने की बात करें तो पिछले एक महीने में जीरे में तकरीबन हज़ार रुपये तेज़ी देखने को मिली है। तो वर्तमान समय में लगभग जो फसलें हैं वो हमारी ठीक रही है, लेकिन ग्वार में भी मंदी आई है, सरसों में भी मंदी है। आज से कुछ दिन पहले इनमें तेज़ी थी, कॉटन में भी थोड़ी तेज़ी थी। तो अभी हालांकि धीरे धीरे सुधार हो रहा है। तो सारे किसान साथी हैं वो तेज़ी मंदी की रिपोर्ट जानने के लिए, मंडी भाव जानने के लिए आपके भाई का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिस पे आपको डेली मंडी भाव और तेज़ी मंदी की रिपोर्ट है वो मिलती रहे। और दिन में हम एग्रीकल्चर फार्मर Facebook page पे लाइव आते हैं, कॉटन सिटी सूरतगढ़ से कॉटन की लाइव वीडियो अगर आप देखना चाहें तो वहाँ देख सकते हैं, रिकॉर्डेड वीडियो देखना चाहें तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ, मिलेंगे सुबह आपसे कॉटन की लाइव बोली में। तब तक जय जवान जय किसान, सारे साथियों को राम राम, न्यून प्रणाम।